नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे एक ऐसे पत्थर के बारे में जो न सिर्फ खूबसूरत है, बल्कि इसके पीछे का इतिहास, धार्मिक महत्व और स्वास्थ्य लाभ भी चौंका देने वाले हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सुलेमानी हकीक की। तो चलिए जानते हैं इस अद्भुत पत्थर के बारे में जो सदियों से इंसानों को आकर्षित करता आ रहा है। History of sulemani hakik. Sulemani hakik का इतिहास बहुत पुराना है। इस पत्थर का नाम सुलेमान यानी राजा सोलोमन से जुड़ा माना जाता है, जो इसे अपने खास अंगूठियों में पहना करते थे। इसे हकीक या अगेट के नाम से भी जाना जाता है और यह विभिन्न रंगों में मिलता है, पर काले और सफेद धारियों वाला हकीक सबसे प्रसिद्ध है। प्राचीन काल से लोग इसे ताबीज और धार्मिक अनुष्ठानों में इस्तेमाल करते आए हैं। Health benefits of sulemani hakik. अब बात करते हैं इसके स्वास्थ्य लाभों की। सुलेमानी हकीक को मानसिक शांति और भावनात्मक संतुलन के लिए पहना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यह शरीर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करता है और तनाव को कम करता है। इसके अलावा इसे हृदय रोग, थायराइड और त्वचा समस्याओं में भी फायदेमंद माना जाता है। अगर आपको डर या अनिद्रा की समस्या है तो सुलेमानी हकीक आपकी मदद कर सकता है। Correct way to wear sulemani hakik. Sulemani hakik को पहनने का सही तरीका भी जानना जरूरी है। इसे किसी भी धातु में सेट करवाकर, खास तौर पर चांदी में, सीधे हाथ की मध्यमा उंगली या अंगूठे में पहना जाता है। शनिवार या मंगलवार के दिन इस पत्थर को पहनना शुभ माना जाता है और इसे धूप में रखकर या गंगा जल से शुद्ध करने के बाद धारण करना चाहिए। Who should wear it sulemani hakik? Sulemani hakik को हर कोई पहन सकता है, चाहे वो किसी भी राशि का हो। यह पत्थर उन लोगों के लिए खास तौर पर फायदेमंद होता है जो जीवन में तनाव, असंतुलन या बाधाओं का सामना कर रहे हैं। अगर आप अपनी जिंदगी में सकारात्मक बदलाव चाहते हैं तो सुलेमानी हकीक एक बेहतरीन विकल्प हो सकता है। Conclusion. तो दोस्तों, सुलेमानी हकीक सिर्फ एक पत्थर नहीं है, यह एक शक्तिशाली ऊर्जा का स्रोत है जो न सिर्फ हमारे स्वास्थ्य को बेहतर करता है, बल्कि हमारी आत्मा को भी शांति प्रदान करता है। चाहे आप इसे धार्मिक आस्था से पहनें या स्वास्थ्य लाभ के लिए, सुलेमानी हकीक निश्चित रूप से आपकी जिंदगी में सकारात्मक बदलाव ला सकता है।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमें कमेंट्स में बताएं, क्या आपने कभी सुलेमानी हकीक पहना है या पहनने का सोच रहे हैं? लापिस लजूली, टाइगर आई, ईरानी फीरोजा, मारियम जैस्पर इनके benefits videos links in description. Thanks for watching.